मैं नम बिक्रम है और मैं जी एनू का हिस्ट्री का सोद छात्रू और प्रभात खबर नीज पेपर्स का दिल्ली बिरो कर्स्पोंडेंट हूँ सर, मेरा सवाल इसी से सम्मंदित है, दो सवाल है, एक ये कि आपने कहा कि जाती बाद के विल हिंदू धर्म में ज़्यादा माना जाता है, लेकिन कुरान में ये कहा जाता है कि जाती बाद नहीं है, लेकिन अब देखेंगे इसलाम में तो सैयद है, पठान है, इनको काफ़ी म जबकि जो निम निजासी के लोग हैं जो दलित मुसल्मान हैं उनके साथ भेदवाव जादातर किया जाता है दूसरा कि ट्रिपल तलाग के बारे में बताईए मेरा ऐसा मानना है कि इसलाम धों को बदनाम करने के लिए कुछ हिंदुन संक्टरों ने ट्रिपल तलाग को बहु अस्थप कराओं तैंक्यू बारे में दो सवाल पूछे पहला सवाल कि मैं के ताँए इसलाम में जात पात नहीं है तो इसलाम में सज्थ है पठान है ये सब क्या है अल्ला समय तलाब फर्माते हैं सिर्वजूरात में सुन नम्बर उन्चास आयत नम्र तेरा में दो इसलगों इनसानों हमने आप को एक जोडी से पैदा किया किम सिंगल पैश इस जोडी से मर्द और आउराड की और आपको कभीले में तक्सीम किया विकलिशन दोसरों बाहिए तकिर अब्यूसरे करें आपको कभाइल में तक्सीम किया चैसे आ कि आप एक दूसरे से जगड़े या एक तिलाफ पैदा करें और सबसे अच्छा इंसान वो है जिसके पास तक्वा है कुरान शरीफ में अल्ला सुना था फर्माते हैं कि इनसान को पर्खा जाता है ना कि उनकी जाइदा पे ना दौलत पे ना रंग के उपर क्याला या सफिद ना अमीरिया गरीब लेकिन तक्वे पे अल्ला सुमाता से कितनी महबत है अतना खौफ है और तक्वाई चीज़ है जो इनसान को उपर लेकि जाता है दूसरी इनसान से तो जाज़ पात इसलाम में बिलकुल नहीं है और महमस अल्ला सल्लम ने आखरी हजद अल्विदा में कहा कि ना कोई अरब गैर अरब से बहतर ह ना ही कोई सफेद इनसान काले से बहतर है ना कोई काला इनसान सफेद से बहतर है सिर्फ सक्वे से इनसान उपर हो सकता है तो जाज़ पात इसलाम में नहीं है ये तो सरनेम है खान पठान शेक सयद ये सरनेम है सरनेम मतलब देशा होता है ना सरनेम मिसार की तोर पर इंडिय आमें कितने लोग का सरने में, देसाई सरने में, पटेल है, जोशी है, जो भी है, ये सरने में, किदर भी कुरान ये हदीफ में नहीं लिखा गया है, कि खान शेक पर है, हाँ शेक, जो अरबिक में, हम सर के जा कहते हैं, सर, मतलब मौतरम, तो उस तरीके से अरबी में, शेक ए कई भी जात पात उची नीची बात ही ने ये बिल्कुल गलत है लेकिन मैं जानता हूँ कि कुछ मुसलमान देहात में इसको मानते है कि मैं पढ़ान हूँ तो और उचा हूँ मैं शेख हूँ तो उचा हूँ सेद हूँ तो उचा हूँ कि मीडिया काफी तीन तलाक उच्छाल रही है और इसका क्या जवाब है अफ्सोफ की बात है कि माश्रे में मुस्लमान के माश्रे में तीन किसंद की तलाक है मुस्लमान के माश्रे में सुसाइटी में एक तलाक बिदत तलाग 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 एक साथ में को हो जाती है एक तलाग के हसन जो तलाग दो एक महा रुको हैस के लिए फिर तलाग दो फिर रुको फिर तीसरा तलाग दो और तीसरा तलाग के हसन जो बिलकुर सभी तरीका है जो कुरान शरीफ के है तलाव दो और तीन महा रुखो कुरान के आयते सुरी बकरा में फुरान में दो आयत में दोसुछ त्हाएक में दिखा हुआ है कि जब भी आप तलाव देंगे तो तीन महा या तीन हैस्ट की इद्धत है तो तलाव पूरे मुकम्ल होने के लिए तीन हैस एक तीन महा तीन मेंस्टर रिसाइकल और थ्रीमंतली कोसिस मस्थ है कंपल सरी है अब सोब की बात है कि ये जो इकतिलाफ उम्मत में है उसके एक वज़े है एक सब्सक्राइब अबन अबास मिदलावन को फरमाते है कि मुम्मत सब्सक्राइब के दौर में तीन तलाव एक ही मानी जाती थी हदर्द अबुबगर के दौर में तीन तलाव एक ही मानी जाती थी हदर्द अमर के पहले दो साल के दौर में तीन तलाव एक ही मानी जाती थी जो अक्तिलाफ उम्मत में है और कई उल्मा में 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 उल् उसके अंदर ये है कि कब भी कोई difference opinion कोई जगड़ा हो जाता है शो और भीवी में तो पहला शो और बीवी बेट के बात करें ऐसा नहीं कि बीवी ने नमग ज़ादा जाज दिया उतलाध तर लाक के दे रहो गए अगर बीवी में नमग ज़ादा जला बहुले महामला सुलहू जाएंगा बीठ के बात करो फिर भी बात नबने तरह तला तला फर मात है सब्सक्राइब को स्सक्राइब कि अद्द कि आपके दर्मान थी खापुर एक अर्बिट्रर के तरस से एक और कि अक्षिअ को भी Bul decep की के ज़ए फंद हकम राइब के तर्फेंफ और मामला को सुझ जा लो फिर भी ऐगार बात माने तो आप फिर तलाग दे सकते हैं तो तलाग देते हैं तो कई उसके काइटरियाज है कि हैस के वक्त तलाग मत दो जब आप घुसे में तलाग मत दो शराप के आलत में तलाग मत दो उसके बाद जब तलाग दिया जाता है तो तीन माहा रुकना चाहिए तलाक के आहसन है जो बिलकुल सही तरीका है तलाक दो और तीन माहा रुको और तीन माह के अंदर अगर आप रुजू करना चाहते है अपने बीवी से तो रुजू हो सकते हैं अगर तीन माह तक आप समझते ने मुझे मेरे बीवी से अलग होना ही चाहिए तो तीन माह के बाद इद्द गुजरने के बाद आप दोनों मिया बीवी नहीं रहते आप अलग हो जाते लेकिन उसके बाद अक्सर मुसल्मान भी नहीं जानते ये पुरान की आयत क्या है पुरान शरीफ में लिखाव एस्वरे बक्रा में सुना नमदो आयत नमदो सब अतीस में कि अगर वो शक्स अपनी पुरानी बीवी से फिर से शादी करना चाहता है तो मत रुकिए तो अगर तलाक हो चुका है सही तरीके से और तीन महा हो गए इदद गुजर गए शे मेने बाद अगर लगा बैजो मेने किया गलत किया मैं फिर से शादी करना चाहता है तो वो आदमी अपनी पुरानी बीवी से फिर से निका कर सकता है लेकिन नया निका नया महर नया निका, नया मैड जो कई मुसल्मान नहीं जानते अफसूस की बात है कि हम मुसल्मान पुरान को तर्जुमे के साथ पढ़े ही नहीं सही हदिस को तर्जुमे के साथ पढ़े ही नहीं अगर हम कुरान शरीफ को सही तरीके से पढ़ेंगे और शईय हदिश Bliss पे अमल करेंगे तो ये जो गलत पयमिया है दूर हो ज़ी और फिर से अगर शादी हुई फिर से आप साथ में दे सकते फिर से प्राब्लम हुआ तो फिर तो दालाक दो फिर तीन मा रुको फिर से अल्व हो जा फिर से आप चाथे फिर से शादी कर सकते तीन बार जाएज है तीसरे बार आखरी बार है उसके बाद आप फिर से शादी नहीं कर सकते जब तक वो दूसरी के तीसे शादी नहीं करे लेकिन मैंने अपनी जिन्दगी में एक भी शक्स मेरे जिन्दगी में नहीं आया जो तलाग के आसन किया सही तरीके से तलाग दिया इलादा हो गए, फिर निकाह हो गए फिर इलादा हो गए, फिर निकाह हुआ फिर इलादा हो गए, मैंने कोई भी शक्त मेरे जिन्दगी में पूरे दुनिया में ऐसा ş li responsible कि आए व連 और किया और कुछ लोग जो इस्लम चाथ अए और कि साथमें और कियाग और बिछ्छ गया और किया इसलम को इसमा मुख बनाए और किया अग म piorाद सरा Connect के ले सक्तित में इह के ल inom máximo होता था लाद हईव औरूबकर काम के टाम में बी तीन इसालाओं fill trud ने होता था हजधता उमर के दौर में लोग जो कहतें तीन इत्व ने आपको इनत्वत तरों होती है इसमें उम्मत का एक्तिलास है लेकिन अगर गुरान की रोश्णी में देखेंगे तो तीन तलाक एक साथ ने भी देंगे तो एक होती है खथरत उमर के दौर में उन्ने कहा ता कि हम उसे कहने सकते हैं क्या वो गालत है लेकिन उलमा ये कहते है मिसागत अबन तेमिया, शेक अबन तेमिया वो कहते हैं कि ये हदरत अमर मैं लाभी प्रीज़ देते हैं रजी लगान वो मुहम्मद स्लिभा स्लिभा ने जो कहा उसके उपर नहीं है इसलिए हमें बात मानना चाहे खुरान और अल्ला के रफूल की इसके अंदर हदरत अमर मैं लाभी प्रीज़ देतें उनने रुजू किया इसलिए वो कहते हैं कि तीन तलाग भी होईगी तो एक ही होती है तीन नहीं होती इसमें उम्मत का इक्तिलाफ इसलिए है कि हमने कुरान पढ़े ही नहीं हम अगर कुरान पढ़ेंगे सही तरीके से और जाने कई लोग ये समझते कि तलाग के लिए तीन बार भूलना ज़रूरी है अगर तीन बार नहीं कहेंगे तलाग होती ने वो उनकी नादा नहीं है वो उनकी जहलत है तो हमें क्या करना चाहिए ये मीडिया उचाल रही है हम मुसल्मानों को ये तलाग का तरीका जो सही तरीका है तराग के अहसन उसको आम करना चाहिए और ये कहना चाहिए किस बुनियात पे तलाग दी जा सकती है कब दी जा सकती है कैसे मुक्चे पे दी जा सकती है देना चाहिए के ने तो ये सब अगर हम मुसल्मान आम करेंगे तो इन्शालला ये एक्तिलाफ जो उम्मत में है वो नहीं रहेंगा और मीडिया उसे उचाद रहेंगे